तो एक शॉर्ट रिवीजन अगर मैं स्टार्टिंग से लेके चलूं तो हमारा GST बेसिकली क्या है, पुराने टाइम पे भी ये सारे टैक्सेस थे, लेकिन सभी टैक्सेस को मिला के एक टैक्स बना दिया गया, मतलब एक डिपार्टमेंट बना दिया गया सभी टैक्स को मिला के, और उसको नाम दे दिया गया GST. लेकिन रेट जो पहले हुआ करता था अभी भी उसी तरीके से रेट क्या है, डिफ्रेंशिएट है। अगर हम बात करते हैं GST की हिस्ट्री की, तो सबसे पहले किसने GST को ऑप्ट किया था? फ्रांस ने ऑप्ट किया था। कब किया था? 1954 के अंदर। उसके बाद धीरे धीरे सभी कंट्री ने ऑप्ट करना चालू किया था। रीजन क्या था ऑप्ट करने का? क्योंकि फ्रांस और यूके के अंदर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट नहीं होती, वो जो कानून बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। इसके बाद 160 कंट्री में धीरे धीरे ये अप्लाई हो चुका है अब तक, इससे भी ज़्यादा धीरे धीरे कंटिन्यू होता जा रहा है। सर सबसे पहले GST की इंडिया के अंदर लाने की चर्चा जो हुई थी वो 2000 में हुई थी, जो अटल बिहारी वाजपेयी ने कोशिश करी थी कि हिंदुस्तान के अंदर GST आ जाए, जिससे कि हिंदुस्तान का फ्यूचर क्या हो, बेटर हो। लेकिन उस टाइम पे वो GST नहीं लेके आ पाए थे। उसके बाद सेकेंडली रिकमेंडेशन केलकर के द्वारा दिया गया था। केलकर क्या है सर? एक कमेटी है जो कि रिकमेंडेशन करती है। दूसरी बार जो गवर्नमेंट थी कौन थी सर? पी चिदम्बरम। पी चिदम्बरम जो कि यूपीए यानी कांग्रेस सरकार की गवर्नमेंट थी, उन्होंने भी कोशिश करी थी कि GST को लाया जाए 2006 के अंदर, लेकिन फाइनली GST नहीं आ पाया। और इन्होंने सोच लिया था कि 2010 के अंदर तो हम GST को अप्लाई कर देंगे, लेकिन वहां पे भी GST अप्लाई नहीं हो पाया। फिर जब हमारा हिंदुस्तान का दोबारा से इलेक्शन हुआ और दोबारा से गवर्नमेंट चेंज हुआ, तो 2014 में पीएम ने फिर से बोला कि जो पहले हमारे 2000 के अंदर सपना था उस सपना को अब हम पूरा कर सकते हैं, क्योंकि बीच के साल हमारे पास तो थे नहीं, तो GST को हम लेके आएंगे और इसको अमेंडमेंट कर दिया और GST लाने का इन्होंने सोचा। अब इसके साथ साथ देखा जाए GST की अगर हम बात करें तो 2016 में फिर से अमेंडमेंट हुआ। 2014 से लेके 2019 तक का इनका कार्यकाल था, यानी पांच साल के लिए कोई भी हमारा प्रधानमंत्री बनता है हिंदुस्तान के अंदर। तो 2014 में जब ये बने और 2019 तक इनका कार्यकाल था, तो इन्होंने सोचा कि जो हमारे पास वक्त है इसके अंदर जितने भी कमियां हैं उसको अगर ठीक कर लिया जाए, हम आगे जीतेंगे या नहीं जीतेंगे 2019 में वो जानते नहीं। तो इन्होंने जितने भी काम निपटाए ना मुद्दे, 2019 से पहले ही पहले सारा मुद्दा क्या करा इन्होंने, कोशिश करा निपटा दिया। तो इसमें से एक GST था जिसके ऊपर इन्होंने 2016 में रिकमेंडेशन दिया, सितंबर में, मार्च 17 में इस पे, और जाके अप्रैल 17 के अंदर राष्ट्रपति ने भी सिग्नेचर कर दिया, हर जगह से मिलजुल के बिल पास करा लिया। इसके बाद फिर 1 जुलाई 2017 से पूरे हिंदुस्तान के ऊपर GST अप्लाई हो गया, एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर, वहां पे भी 7 जुलाई से स्टार्ट हो गया। तो हम बोल सकते हैं एक तरीके से GST डे 1 जुलाई मनाया जाता है।
इसके बाद बात करें कि सर GST को जब लाया गया था तो उन्होंने जो स्टेट थे, कुछ ऐसे जगह थे जहां पे यूनियन टेरिटरी को बताया गया था। अब हमने देखा सर GST को चार भाग में बांटा गया। बेसिकली कहने को चार भाग था, उसके अंदर भी कंपोनेंट्स निकल गए। GST में था सर सेंटर का सीजीएसटी, स्टेट का एसजीएसटी, और इसके साथ किसका था सर यू आपका यूनियन टेरिटरी का यूटीजीएसटी, और एक जहां पे एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चला जाते हैं वहां पे क्या लगता है, आईजीएसटी लगता है। लेकिन इसके अंदर भी कॉन्सेप्ट आ गया इनपुट और आउटपुट का। आउटपुट GST जो होता है वो हमारे लिए क्या होता है सर, वो लाइबिलिटी होता है। और इनपुट GST क्या होता है, आउटपुट GST कब लगेगा, जब कोई सामान बेचेंगे और जब कोई पैसा रिसीव कर रहे होंगे। और इनपुट कब लगता है, जब कोई सामान खरीदेंगे और जब कोई पेमेंट कर रहे होंगे तो क्या लगेगा, इनपुट। अब किस प्रोसेस को सर, जब हम एक टैक्स हमने पीछे पेमेंट किया और एक टैक्स हमने आगे से रिसीव किया तो नेट नोक ऑफ करके सरकार को जो पेमेंट करते हैं उसको क्या बोला जाता है सर, इनपुट सेट ऑफ या फिर टैक्स क्रेडिट भी बोला जाता है। और फाइनली जो हमारा सेट ऑफ होता है वही पैसा हमें गवर्नमेंट को जमा करवाना पड़ता है। बताइए कोई डाउट यहां तक क्लियर है?